बनाई है भारतिय जनता पार्टी भी आचार सहीता का सन्मान करती है और हम सभी ने तै किया है कि इस प्रकार के समवाद के माध्यम से और समवाद को मिडिया के माध्यम से घरगर पहुचा कर इस पर चुनाओ परचार किया है मित्रवाज मैं जब मतुरा में आया हूं एं मतुरा व्रुंदावन गोवर्धन न केवल उत्तर प्रदेश देश भर के लोगों का स्रध्दा कैंद्र है क्यूंकि यही क्षेत्र है जहां पर भगवान सी कुरुष्ण ने स्री कुष्ण बनने की प्रक्रिया की शुरुवार कर काना को स्री कुष्ण बनाने वाला क्षेत्र यही कहीं पर भी जाते हैं अगर मालूम पड़ जाएगा आप देश में कहीं पर भी जाईए मालूम पड़ जाएगा भुंदावन से आये हैं तो तुरंग बोलेंगे रादे रादे तुरंग बोलेंगे और नकेवल देश दुनिया भर के अंदर समर्पन भाव के लिए राधा जी का जो तुष्टन के प्रती समर्पन था जो भक्ति थी उसके लिए तुष्टन के आगे भी आज हम राध्या का नाम देते हैं राधे कृष्टन बोलते हैं और ये भूमी यही भूमी पर देर सारे अत्याचारों को करने वाले कंस का वद भी हुआ तीन महिने से लेकर 14 साल की आयू तक जितने भी असूरों को भेजा प्रभू ने इसका संधार भी इस भूमी पर किया और धर्म की स्थापना करने का काम किया था मदूरा की दिव्यता भव्यता लोटाना उसकी अध्यात्मिक उंचाई को जरा भी कम करे बगेर उसको आधूनिक से आधूनिक तिर्थिस्थान बनाना ये भार किये जलका पार्टी का लग्ष्ट और इस दिशा में पांक साल में धेर सारे काम हुए धेर सारे कदम उठा गए और मगर मैं इस पर जरा बात में भी आने बात में आऊंगा सबसे पहले कारेकर्म के माध्यम से वरज ख्षेत्र की समगर जनता को मैं दो हाथ चोड़कर धन्यवाद करना चाहता हूँ क्यूंकि चाहे चुनाओ 14 का हो 17 का हो 22 का हो वरज के डिप में जब खुलते हैं सिफ कमल ही कमल दिखाई रहे मैं तिनों चुनाओं में बार्दिय जनता पार्टी के साथ यहां जुडा रहा हूँ 2013 में मैं यहां प्रभारी बनकर आया था 14 में चुना हुआ उत्तर प्रदेश ने मन खोलकर भोले संकर की तरह मोदी जी की जोली वाटों से भरदी और फून बहुमत की सरकारे हूँ हमने कहा कि मोदी जी को बिठाने से कुछ नहीं होता जहां पर जहां तक उत्तर प्रदेश में व्योस्ता नहीं बदलती है उत्तर प्रदेश का विकास नहीं हो सकता आपने मोदी जी के आप पिल का सनमान करते हुए तीन सो से ज्यादा सीटे देकर भारतिय जनता पार्टी की फून करते और फीर से 2019 में भारतिय जनता पार्टी के कारेकता आये उस वक्वी में अद्यक्सा आपने किसी की सुने बगर हमेशा की तरह आसिरवाद भारतिय जनता पार्टी को इसलिए मैं व्रजक्षेत्र की जनता को कहने आया हूं देश के सबसे बड़ा सुबा है बाइस करोर से ज्यादा मत दाता अगर विक्सित नहीं होता है प्रदेश तो देश का विकास विपी चड़ा रहे हैं और अब तो हमारे यहां कहते हैं नेनिहाल में भोजन करने बैठो और मा परोस्तने वाली हो तो कोई दिक्कत आती है वे खाने में आती है बताओ अब यूपी का विकास करना है आपने वोट भी दिये और मोदी जी भी उत्तरप्रदेश से जीद कर देश के प्रधान मंत्री बने हैं उपी वालों को तो दोनों हाथों में लड्डू है मित्रो ये उत्तरप्रदेश का चुनाओ आने वाले पांच साल के लिए उत्तरप्रदेश की पार्टी के हाथ में की स्विचार जारा के हाथ में जाएगा इसका चुनाओ यह जो सरकार है भारतिय जन्ता पार्टी की है वो किसी एक जाती की नहीं संपूर्ण समाज की आपने 2017 में ही जातिवाद परिवारवाद और तुरुष्टी करण के आधार पर राज करने वारी पार्टियों को दरकिनार करती है आप मुझे बताईए रात निती के अंदर जातिवाद और परिवारवाद होना चाहिए क्या होना चाहिए रात निती के अंदर अपनी वोट बेंक का तुरुष्ट्री करन करने के लिए सारे समाज को डर किनार करकर आगे बढ़ना ठीक है ग्या मित्रोय सरकारे चली जातिवाद परिवारवाद के लिए चली तुरुष्ट्री करन के अधार पर चली और प्रश्टाचार का यहाँ चारो और बोल बाला था मैं आपको पूछना चाहता हूँ साड़े साथ साल से मोदी जी की सरकार है राहूल बाबा भी भ्रष्टाचार का आरोप नहीं लगा सकते लगा सकते हैं ग्या लगा सकते हैं ग्या पांक साल हो गई योगी सरकार को अगिलेश बाबु नौटो की धेर निकलते हैं आपके लोगों एके आसे भारतिय जन्ता पाटी ब्रष्टाचार का कोई आरोप नहीं लगा हमने पारदर्सी सरकार देने का काम किया है हमने लोगों का जो पैसा था लोगों का जो अतिकार उसको अपने घर में मित्रो उत्रप्रदेश को हम सब जाने मगर तनिक मैं पांच साल पहले ले जाना चाहता हूँ समाजवादी की पार्टी की सरकार जी गुंडा रात था या नहीं था बता हुए जरा छोड से बोलो था या नहीं था बाहु बली परेशान करते थे या नहीं करते बहन बच्चियों को सनमान उसका अपमान होता था या नहीं होता था भार्द्य जनता पार्टी की सरकार आई जो बाहु बली से पहले पुलीस डरती थी वो पुलीस से डर कर गले में पट्टी लगा कर सरंडर कर रहे हैं और जब इन पर गाज गिरती है अखिलीस जी के पेट में तर्थ कहीं आजम खान कहीं मुक्तार अंसारी नजाने कितने कितने फैल फैला कर थे आजम खान को पकड़ा तो CRPC की सारी की सारी धाराये कम पड़ गई इतने केस आजम खान को लद गए पर मित्रों मैं आपको ये कहने आया कूँ सिर्फ दो हचार करोड की भूमी सरकारी संपती ये मापियाओने जो कब्ज की थी उसको खाली कराने का काम ये भारत्य जंता पाट की सरकार ने किया है मोदी जी के नेत्रुत में योगी आदिते नात ने किया है मित्रों यहाँ पर कानून का सासन करने लगाने का काम भारत्य जंता पाटी की सरकार ने किया है और अखिलेश बाबू आप कानून और व्योस्ता का सवाल उठादे हो जड़ा चुलू भर पानी में डुप मरों आ मैं आंकरे लेकर आया हूं अखिलेश बाबू मैं आपको कहना चाहता हूं मा बेहन मायावति जी मैं आपको कहना चाहता हूं कल मेरी बात का सारवजनिक जवाब दीजे अखिलेश बाबू के सासन से भारतिय जंता पार्टी के सासन में डखेती में सत्तर प्रतिसत कमी हुई ह्यें कितनी हुए भई। लूट में 42% की कमी हुए कितनी हुई हर क्या में 29% की कमी हुए कितने प्रतिसत की और अफफरण के अंदर 35% की कमी भारत्य जन्ताप कर सासन है और अगर आप इसका जवाब देना चार्चे तो जरूर देदो मुझे जवाब देने की जरूरत नहीं है हमारा युवा मोर्चा का कोई कारे करता अगर आपको आंकड़े दिखा जाएगा यह जो दावे करते हैं मैं पूछना चाहता हूं कि आपके सासन के अंदर सुसासन क्यूं नहीं यहां कानूं का राज क्यूं नहीं आए और मित्रो उत्तर प्रदेश की आर्थिक व्य कि दूसरी सबसे बड़ी व्यवस्ता है एक बार और आशिर्वात के देदो रादे रादे करकर अगले पांच साल में नंबर एक अर्थ व्यवस्ता बनाने का काम भार दिए करता हूं मित्रो यहां बहुत सारी माताय बेहने भी बैठी है अब तो बोटल का जमना आ गया है परन्तु पहले मत्की लेने जाते थे तो मत्की को ठीक से टकोरा लगाते थे या नहीं लगाते थे जरा जोड़ से बोलो भई लगाते या नहीं लगाते तो यह स्वार उपई है कि मत् तक जिनको यूपी देना है इस पर तो एक बाद टकोरा लगा देना और अगर टकोरा लगाओगे तो जवाब नरेंद्रमोधी के नेत्रुतों की भारतिय जन्ता पार्टी पर ही आएगे मित्रों कबीर साब ने बहुत खूब का है कबीर लोहा एक है घडने में है फ्र ताही का बक्तर बने ताही की समसेश लोहा ही होता है घडने में परिवर्तन है यही उत्तरप्रेश था यही पुलीस थी मगर सासन किसके हाथ में है इसका परिवर्तन है आज स्रिकान सर्मा यहां बैठा है स्रिकान को मैंने मेरे साथ काराले में काम करते हुए देखा है इतने युवा कारेकरता को इतने बड़े राज्य का हमने उर्जा मंत्री बना दिया जिले जिले में मुझे बताओ वह या जिले जिले में बिजली की स्थिती में सुधार हुआ है या नहीं हुआ है सेहरों में 24 गंटा बिजली आती है या नहीं आती है काउं में 20-23 गंटा बिजली आती है या नहीं आती है पहले आती थी क्या आती थी क्या तो कबीर साब यही कहते हैं कि लोहोय से ढाल भी बन सकती है समसीर भी बन सकती है सासन अगर अखिलेश के हाथ में है तो गुंडों का राज होगा सासन अगर भाजपा के हाथ में है तो फिकास का रास्ता प्रसस्त होगा मित्रो हमने घुंडा राज से मुक्त किया है आतंकवाज से मुक्त किया है दंगों से मुक्त करने का काम ये भारतिय जनता पार्टी की सरकार में किया है मित्रो यहां पर ठेर सारे काम यहां पर किये गए हैं मैं बहुत बीटेल में तो नहीं जाना चाहता हूं कुछ जरूर बताऊंगा भगवान परशुराम के नाम पर यहां प्रदेश में परशुराम पार का निर्माण हम कर रहे हैं यहां पर भुंदावन के अंदर देर सारे काम भी हमने चालू की हैं मतुरा में भव्यकृष्ण महोच्जव का उच्षव करकर दुनिया भर के यात्री मतुरा में आये यह परंपरा को भार्दिये जनता पार्टी में शुरू किया है श्रीकृष्ण जन्ममुल्ट सेत्र के दस किलो मीटर में तीर्थिस्तान गोसिद करने का काम भार्दिये जनता पार्टी की सरकाने किया है रूंदावन, बरजाना, गोवर्दन, बल्डेव, नंदगाउं, राधाकूंड और गोकूल जैसे धामों को तीर्थिस्तान गोशिद करकर उसकी महत्ता और पवित्रता और दिव्यता को आगे बढ़ाने का काम भारती जनता पार्टी की सरकार ने किया है प्रज ती सिंकार्थ परिशत की हमने स्थापना की है प्रज परंपराओं की सभी छटाओं सांस्कृतिक परियावरन संबंदी भी चिंता यही समिधी कर रही है और आने वाले दिनों में विश्व भरका परियतन यहां आए इस प्रकार का हमने आयोजन किया है बाके बिहारी मंदीर की 22 कुंज गलियों और कुष्टन जन्मस्तान के मारगों का विकास मैं पहले भी आया हूँ आज भी बाके बिहारी की गलियों में जाकर आया हूँ बहुत बड़ा अंतर देकर मन को बहुत सांती में मांके बिहारी मंदीर की 23 कुंज गलियों को भी विकास कर रहा है लगभग मतुरा गुंदा और निगम शित्र में 70 जार गरों को जिसमें जब से ज्यादा गरीब गर है उनको सुद्ध पिने का पानी पहुँचाने का काम ये भार्दी जन्ता पार्टी की सरकार ने की मित्रों उत्तरप्रदेश की सरकार ने रामायन सरकीट, महाबारत सरकीट, सक्तिपिट सरकीट, आध्यात्म सरकीट, जहिन सरकीट और सुभी सरकीट को भी चालू करकर धार्मिक परियटन को पूरे उत्तरप्रदेश के अंदर बढ़ावा देने का काम किया है मित्रो मोदी जी की जब सरकार आई तब मोदी जी ने कहा था कि मेरी सरकार देश के गरोड़ों गरीबों आदिवासियों और दलीतों की सरकार होते। पीछडे समाज की सरकार होगे और मोधी सरकार ने साड़े साथ साल में इसको चरितार्थ करकर दिखाया है मैं सिर्फ उत्रप्रदेश की बात करता हूँ अखिलेस भाई सुनते हो तो जरा जवाब दे देना कि आपके सासन में और बहन जी के सासन में 20 साल में ये सब क्यों नह से बढ़ना आपने मी कम सासन दे देना चाहिए नहीं देसा बहरा जोर के नहीं करोर 67 लाख घर हो तो पूरा घर दुहों से मुक्त हो जाता है, बिमार आत्मी का तो भला होता है, खाना पकाने वाली मा की आख की जोती भी नहीं जाती, फेफड़े भी इसके सलामत रहते हैं, लगबग दो करोड एकसट लाग सौचा लए बना रहे हैं। दो करोड एकसट लाग घर ऐसे थे, जिसमें सौचा लए नहीं था, वित्रों वो परिवार की महिलाओ की स्थिति की आप कलपना करते हैं। इसलिए उत्तरपदेश में सौचा लए को इजजत घर नाम दिया है, जिसने महिलाओ का सनमान बढ़ाने का काम किया है। आजादी के सत्तर साल के बाद, वो मा, बहन, बेटी सर्मसार होती थी। आज बोधी जी ने ये दो करोड एकसट लाग परिवारों की दस करोड बहनों को भाईयों को आज सौचा लए देकर उनका सनमान करना के काम किया है। मानतरूवतना योदना में 40 लाग लोगों को लाभानवित किया गया है। एक करोड 41 लाग गर ऐसे थे जिसमें आजादी के सत्तर साल के बाद बिजली नहीं थे। अबे कहते हम मुप्त बिजली देंगे। अरे भाई अखिलेश आप तो बिजली ही नहीं दे पाएगे। मुप्त की क्या बात करते हो आप। जो बिजली नहीं दे पाए वो मुप्त दे सकता है क्या बताओ भी। दे सकता है क्या। एक करोड एकतालीस लाग घरों को निसुल्क विध्यूत देने का काम इस्रिकान सर्मा के मेत्रुत में भार्दी जनका पाड़ी की संकाने की स्वनिदी योगना में 8,80,000 रहडी पट्री वाले भाईयों को मोदी जी ने लौन देकर उनके जिवन को कोरोना काल में पट्री पर चड़ाने का काम किया है परजान मंत्री स्रमयोगी मांधन 6,00,000 से ज़्यादा लोगों को दिया गया और उत्तपदेश में जब कोरोना आया तब आप मान कर चलिएगा कि सब को डर था कि उत्तपदेश के अंदर ज्यादा अतरा अबादी गरीभी रिखा के नीचे है किसी की रेडी पट्री बंध हो जाएगी किसी की ओटो बंध हो जाएगी किसी का कल कर खाने छोटे छोटे बंध हो जाएंगे ये लोग खाएंगे क्या कोई बचत तो होती नहीं दिन का कमाकर साम को खाते हैं क्या होगा मुदी जी ने 16 करोड लोगों को 2 साल से मुक्त अनाज देकर उनकी जीवन निर्वा को है विश्व में कहीं पर भी चले जाईए मित्रो कोई भी प्रांच में चले जाईए कोई भी देश में चले जाईए देश में 80 करोड और उत्त्य प्रदेश में 15 करोड लोगों को गरीब लोगों को खाने का अन नरेंद्र मोदी जी ने पहुंचा है मित्रो मैं मानता हूँ कि भारतिय जन्ता पार्टी की सबसे बड़ी उपलब्दी है पर इसका असिर्वाद भारतिय जन्ता पार्टी हमारे नेताओं के सरपर नहीं है इसका असिर्वाद ये मुंदावन और मथूरा की जन्ता के सरपर है कि सरकार तो आपने बनाई आप सरकार न बनाते तो एक कैसे होता प्रदान मंत्री आवास योदना गरीबों के पास गर नहीं थे अखिलेश बाबु सुन ले ना गरीबों की बात करते रहे आप गर नहीं थे गरीबों के लिए 42 लाख लोगों को उत्तरपदेश में घर देने का काम नरेंद्र भोधी सरकार ने किया है योगि आदितिनाद ने इसको नीचे तक पहुचा है 2 करोर 54 लाग किसानों को और साल 6,000 रूपया 37,000 करोर रूपया हमने सीधा इसके बैंक अकाउंट में पहुचा है अखिलेश सिवपाल की जोड़ी सुन ले कोई बीचे टीम बीचोलिया नहीं है पैसे अब सीधे बैंक अकाउंट के अंदर जाते हैं और लगबग लगबग 15 करोड लोगों को प्रधान मंतरी आईस जमान भारत युद्ना का कार्ड दे कर 15 करोड लोगों को 5 लाग तक की सारी स्वास्त की सुईदाए free of cost करने का काम भारतिये जनता पार्टी की सरकार ले किए एक करोड चासट लाग किसान क्रेडिट कार दिये मैं गन्ना के एक शेत्र में आया हूँ पस्य में उत्तर पदेश में हूँ अखिलेश बाबु गन्ने की भी बात करते हैं भया अखिलेश आपके राज में रेकोर्ड लेकर आओ जन्ता के सामने कितना पेमेंट हुआ था ये बुआ बदुजा दोनों के राज में पत्पन हजार करोर का पेमेंट हुआ था कितना हुआ था जोर से बोलो भई भारतिय जन्ता पार्टी ने एक लाग अर्तालीस चार करोर उप्याटा के के बुवा बतिजा के राज में 42 गन्ना मिले थी 21 करकर गए 21 बंद कर दे ना उसमें गबन भी हुआ CBI इंक्वाइरी चल रही है हमारे राज में एक भी नई बंद हुई और बीजखिक सम्ता विस्तरण का काम योगी आदित्य नहात हुने किया ये गन्ने की बात करते हैं मोदी जी ने इथेनोल खरीद कर गन्ना किसान को मदबूत किया रोज सुगर पर एक इंपोर्ट की ड्यूटी डालकर सुगर के दाम चीनी के दाम बैलेंस करकर किसान को अच्छा गन्ने का दाम मले एस सुनी सीथ किया है और मित्रो लॉकडाउन के अंदर भी ये मिले बन नहीं ये मिले चलती ही रही और धेर सारे उसके कारीगरों को और गन्ना किसानों को अपना पुक्तान समय पर मिलता रहा है मित्रो प्रदेश एक ही प्रदेश ऐसा है उत्राखंड बनने के बाद भी जहां सबसे ज्यादा संत महंत बिराजवान होते हैं चाहे चित्रकुठ हो चाहे कासी हो चाहे भूंदा बने देर सारे संतों महात्माओं का यहां दिरा लगा रहता है क्यों लगा रहता हैं वे अब आए यह सभी इसी भूमी पर गुए धेर सारे धेर सारे अपने स्रद्धा केंद्रों का जीनोध दार नहीं होता थे मित्र आप मुझे बताओ मोधी जी की सरकार नहोती तो राम जनुल का मंदिर संभव था क्या होता क्या बाबा विशोनात का कॉरीडर बनता क्या विंधेवासिन का पूर्ण निर्मान होता क्या है यह भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार है जिसने वॉट बैंक की चिंता करे बगर समाज के स्रद्धा केंद्रों को फिर से दैदी प्यमान करने का काम किया है मित्रों आपने दूसरी बार मोदी जी को वॉट दिया दिया पूर्ण पहुमत की सरकार बनाई हमें हमेशा कहते थे अकिलेज जी हमेशा कहते थे कि मंदिर वहीं बनाएंगे मगर तीधी नहीं बताएंगे अकिलेजी भूमी पूजन हो गया है आपको निमंटरने आप भी आजाना जब दजाज़ा चाहिए मित्रों सत्तर साल से बार के जनता पार्टी मांग करती थी कि कस्मीर के अंदर दारा तिन सो सत्तर उखार कर भैक देनी चाहिए यह पूरा का पूरा कस्मीर यह भारत का है कस्मीर भारत का अभीन अंग है पूरा देश इसके साथ से मत्ता मगर धारा तिन सो सत्तर को वाट बैंक की लालच में कोई झूता नहीं था आपने दूसरी बार सरकार बनाई और पांच अगस्त दोजार उन्नीस को नरेंद्र मोदी जी ने धारा तिन सो सतर को उखाड कर ठेग और जो कहते थे संसत में मेरे सामने खड़े रहकर कहते थे खुन की नद्या बन जाएगी कंकर भी डालना ही नहीं गा पत्थर छोड़ो कंकर भी नहीं डाला और आज वो कस्मीर भारत माटा का मुकुट मनी देश का भीन हिस्सा होकर गवरों के साथ भारत के नक्से का मिस्ता हो मित्रों पहले देश की सुरक्षा को एक कॉंग्रेस सपा बसपा सभी लोग ताट पर रखते थे एक समाजवादी पार्टी के निता ने कह दिया बॉर्डर पर फैंट्सिंग की क्या जरूरत है खोल दो सहमत हो भई आप सहमत हो अरे परिंदा भी प्यार नहीं मार सकता का है गोचिंता करते हो आप एक जमाना था क्या आए दिन वहां से आलिया मालिया जमालिया आते थे हमारे जवानों के सर काटकर ले जाते थे और पैरों से रौंकर अप्मानीत करते थे मोधी जी की सरकार बनी पुरी पर हमला किया पुलवामा पर हमला किया दसी दिनों में पहले सर्जीकल स्ट्राइक और फिर एस स्ट्राइक करकर पाकिस्तान के घर में घुशकर आतंकवादियों का सफाया करने का काम सिर्फ भारतिया जंटा पाटी ही देश की सुरुक्सा को सर्वोच प्राजमिता देती है और यह देनी भी चाहिए उत्तर प्रदेश देता बड़ा सुबा अग सिमाय उत्तर प्रदेश क भी नेपाल से सटी हुए इस इमान्त राज्य यहां पर भी सुरुक्सा बनी रहनी चाहिए यहां पर प्रसासन कानून और व्योस्ता ठीक रहने चाहिए और मैं कह सकता हूं मित्रोग हमने सपा को भी दिखा है बसपा को भी देखा है राहूल बाबा की कॉंग्रेस पाठी क व broker आम व्रहक को भी दे देखा है यह कोई रख सकता है क्या जबादुच्छे जरदा कोई यह उत्तप देश को सुरक्सीत रख सकते है क्या काश्मीर को समाल सकते है क्या केवल और केवल नरेन रमोधी के नित्र तो में भार्दिये जनता पाटि ही कर सकते हैं मित्रों और कोई नहीं कर सकते हैं आप सबने तय करना पड़ेगा आप सबने तय करना पड़ेगा कि आप व्यक्ति को चुनना चाहते हो या उत्तरप्रदेश और देश को चुनना चाहते हो आप सबने तय करना पड़ेगा कि आप पार्टी को चुनना चाहते हो या उत्तरप्रदेश और देश को चुमना चाहिए उत्तरप्रदेश और देश को अगर चुमना है तो भारती जनता पार्टी के अलावे इसको कोई सुरक्सित नहीं रख सकता मित्रो अताव मेरा निवेदन है कि हर बार की तरह 2014, 2017 और 2019 की तरह मैं करबद निवेदन करने आया हू कि हमारी जोली कमल के भूलों से भर दीजे और ये बांके बिहारी की भूमी पर ये मधुरा की पवित्र भूमी पर खडारे कर कहता हूं हमारा वादा है कि उत्तरप्रदेश को सुरक्सित भी रखेंगे, सलामत भी रखेंगे, विक्सित भी बनाएंगे और देश में नंबर वन बनाएंगे आप सभी लोग इतनी देव से बैटे हैं और मुझे सांती से सुना हमारे सभी प्रत्यासियों को आसिरवाद भी दिया इसलिए अंत में करबद होकर आपका धन्यवाद करकर मेरी वाद को विराम देता हूं